मेरे परिवारजनों, Congress जैसी भ्रष्ट सरकारों में गरीब हित में योजनाओं का लाभ भी गरीब को मिलना मुश्किल हो जाता है। Congress के एक पूर्व प्रधानमंत्री तो खुद मानते थे कि दिल्ली से अगर एक रुपया जाता है तो पचासी पैसे उस पैसे बीच में ही लूट जाते हैं, सिर्फ पंद्रह पैसे पहुंचते हैं। इसका नतीजा गरीब ने भूत का आजादी के इतने वर्षों तक बाद गरीब के पास शौचालय नहीं, न गरीब के पास बिजली कनेक्शन, न गरीब के पास गैस की तो कल्पना ही नहीं कर सकता, न गरीब के पास बैंक का खाता खुल सकता, न गरीब के पास मुफ्त इलाज की या सस्ती दवाई की कोई सुविधा। आपके हक के पैसे का पचासी प्रतिशत लूट कर Congress के नेताओं के बंगले बड़े होते गए, आपकी गरीबी बढ़ती गई। साथियों, Congress आपको कैसे लूट रही है, इसका एक उदाहरण पेट्रोल की कीमतें हैं। हर एक लीटर पेट्रोल पर Congress सरकार भाजपा सरकारों से ज्यादा उसकी तुलना में आपसे बारह तेरह रुपया अधिक लूटती है एक एक लीटर पे। आप पड़ोस में गुजरात में जाइए, बारह तेरह रुपया पेट्रोल सस्ता। आप पड़ोस में हरियाणा में जाइए, बारह तेरह रुपया पेट्रोल सस्ता। आप पड़ोस में यूपी में जाइए, भाजपा सरकार बारह तेरह रुपया पेट्रोल सस्ता। Rajasthan में एक एक लीटर पर बारह तेरह रुपया ये मारते थे। और अगर आपको दिन में दो लीटर, तीन लीटर, चार लीटर पेट्रोल की जरूरत पड़ जाती है तो रोज का पचास सौ रुपया ये आपकी जेब से काट लेते थे जी। ऐसा करके Rajasthan में Congress ने हजारों करोड़ रुपए आपसे लूट लिए हैं। इसलिए मैं आपसे वादा किया है कि भाजपा सरकार आएगी तो महंगे पेट्रोल डीजल की समीक्षा करेगी और जनता के हित में उचित फैसला भी लेगी। केंद्र सरकार पहले उज्ज्वला का सिलेंडर भी सस्ता कर चुकी है। अब Rajasthan भाजपा ने संकल्प लिया है कि वो आपको साढ़े चार सौ रुपये में गैस का सिलेंडर देगी। भाजपा की डबल इंजन सरकार का लाभ लेने के लिए आप तैयार रहिए। तीन दिसंबर दूर नहीं है। Congress जा रही है, भाजपा Congress भाजपा।